अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं Fully4world YouTube channel. मेरा नाम है आज़म और आज की इस वीडियो में हम कंप्लीट inverter ac की इंडोर यूनिट की और आउटडोर यूनिट की पीसीबी के मुकम्मल जो है ए टू जेड कनेक्शन वो सीखेंगे कि हमारी कई बार मिस्टेक हो जाती है, कम्युनिकेशन एरर आ जाता है या फिर इसके जो कनेक्शन है हमें करने पड़ जाएँ कहीं पर इंडोर यूनिट के, आउटडोर यूनिट के, तो हम कंफ्यूज ना हो। तो बहुत ही आसान है, वीडियो को स्टार्ट करते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करते। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि अगर आप पीसीबी का काम जो है सीखना चाहते हैं तो पीसीबी में जितने भी लगे कंपोनेंट्स हैं उनको किट के अंदर कैसे टेस्ट कर सकते हैं मीटर के साथ, उनका बेसिक वर्किंग क्या है, तो स्क्रीन पर दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर राब्ता करें, व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट करें, तो बिल्कुल सस्ते में ही आप पीसीबी कोर्स जो है परचेज़ कर सकते हैं और पीसीबी कोर्स को परचेज़ करके आप इसका बेसिक वर्किंग टेस्टिंग पीसीबी की, inverter ac की, उसको टेस्टिंग करना आसानी से सीख सकते हैं। तो फ्रेंड ये है हमारे पास पीसीबी। पीसीबी आपके सामने बिल्कुल मैंने फ्री कर रखी है, कोई भी वायर अभी इसमें कनेक्ट नहीं है। तो यहाँ पर हमने कैसे कनेक्ट करनी है, यहाँ पर सारे जैक लगने हैं और ये भी जैक, ये भी, ये भी, काफ़ी सारे इसमें जैक्स हैं, लेकिन हमने मेन इसके कनेक्शन कहाँ से स्टार्ट करने हैं। सबसे पहले आपने इसके कनेक्शन स्टार्ट करने हैं भाई आपने न्यूट्रल और फेस से, ठीक है। ये रहा इसका न्यूट्रल और फेस, ठीक है। अभी इसमें न्यूट्रल कहाँ पर लगानी है, फेस कहाँ पर लगानी है, सबसे पहले ये चीज़ हम क्लियर कर लेंगे। भाई न्यूट्रल इसमें आपने किसी भी एक साइड पर कहीं ना कहीं पर भी आपको एक पॉइंट मिल जाएगा जिस पर एन लिखा हुआ मिल जाएगा सिंपली न्यूट्रल का, ठीक है। तो मुझे ये पॉइंट मिला है, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखें एन इन मतलब न्यूट्रल इन, यहाँ पर देनी है न्यूट्रल, यहाँ पर न्यूट्रल वायर लग जाएगी, ठीक है। अभी फेस कहाँ पर देना है, कहीं ना कहीं पर आपको एल मिल जाएगा, नहीं ना भी मिले एल लाइन तो ये जो रिले है आपको कहीं ना कहीं पर रिले ज़रूर मिलेगी। रिले के दो पॉइंट होते हैं, एक इन एक आउट, तो उस पर आपने लगानी होती है इन वाली साइड पर। यहाँ पर लिखा हुआ है एल इन और ये वाला पॉइंट <clears throat> यहाँ पर दिया हुआ है। कई बार ये नहीं भी लिखा हुआ होता, यानी कि एरो का निशान नहीं भी दिया होता, तो आपको कैसे पता चलेगा कि भाई इन कौन सी है इनमें। न्यूट्रल का तो पता चल गया क्योंकि वो तो पॉइंट ही एक है, लेकिन इन दोनों में से इन वाली कौन सी है, अगर आप आउट की जगह इन लगा देंगे तब ये पीसीबी ऑन नहीं करेगा। इसलिए आप इन फाइंड करने के लिए इजीली जो है मीटर को कंटिन्यूटी मोड पर रखें और आसानी के साथ आपने बज़र का साउंड देखना है। फ्यूज़, एक पॉइंट फ्यूज़ पर लगा लें और एक इन दोनों में टेस्ट करें, जिस पर बज़र आए वो आपकी इन होगी। ये देखें इस पर नहीं आई, ये देखें ये हमारी जो कि यहाँ पर लिखी भी हुई थी, मेंशन की हुआ, किया हुआ था, एरो का निशान था, तो वही हमारी इन आई। चलिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं। ये मेरे पास ब्राउन है, इसको मैं यहाँ पर लगाऊंगा जो कि मैं अपनी इन बनाऊंगा, ठीक है।
लीजिए, इसी को मैंने इन बना लिया ब्राउन वायर को, और ब्लू वायर ये रही, ठीक है। ब्लू वायर जो है ये है, वहाँ से ऊपर से होकर यहाँ पर आ रही है। अभी हम उस ऊपर कनेक्टर की तरफ भी जाएंगे कनेक्शन करने के बाद। अभी इसका न्यूट्रल जो है मैंने यहाँ पर न्यूट्रल भी यहाँ पर कनेक्ट करनी है भाई, तो ये न्यूट्रल न्यूट्रल और फेस इसमें कनेक्ट हो गया, लेकिन अभी पीसीबी नहीं चलेगी क्योंकि इसमें ट्रांसफार्मर लगना ज़रूरी है जो कि इसको 12 वोल्ट सप्लाई करके देगा। अभी ट्रांसफार्मर की तरह तरफ आ जाते हैं। ट्रांसफार्मर का बड़ा जैक है, आपको इसी वाला जैक जो है कहीं ना कहीं मिल जाएगा, ये रहा इसका, ठीक है। तो ये यहाँ पर अच्छी बात है, आप इसको चेंज भी कर लेंगे, कोई इशू नहीं, मतलब उल्टा भी लग जाए कोई प्रॉब्लम नहीं। ये कनेक्ट हो गया। अभी इसकी सेकेंडरी वायरिंग जो है वाइंडिंग ये है, और ये जैक जो है ये है इसका रेड, मतलब आपको कलर टू कलर इजीली पता चल रहा है। मेन कनेक्शन इसके यही हैं जो आपको प्रॉब्लम करते हैं, ठीक है। बाकी जैक टू जैक ईजिली आप कर पाएंगे आसानी के साथ, ठीक है। तो ये भी जैक जो है मैं इसमें कनेक्ट कर लेता हूँ, ये भी जैक कनेक्ट हो गया। अभी ये भी कनेक्ट हो गया। अब एक वायर और है जो कि इसमें इंपॉर्टेंट है inverter ac में, वो है कम्युनिकेशन वायर। वो भी आपको कहीं ना कहीं पर, जैसे हमें ये वाला न्यूट्रल का पॉइंट मिला, कहीं ना कहीं पर एस लिखा हुआ होगा उस पॉइंट पर, तो वो हम देख लेते हैं। ये एक पॉइंट बना हुआ है, ठीक है, इसके ऊपर लिखा क्या हुआ है, आर एस, ठीक है। ये एक पॉइंट है, ये कम्युनिकेशन पॉइंट है, ठीक है। यहाँ पर आप एक वायर अपनी कनेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर मेरे पास फ्री एक वायर है जो कि थर्ड एस वायर लिखी एस लिखा हुआ होता है, अमूमन ब्लैक होती है, वाइट भी होती है। तो यहाँ पर कौन सी है, जी हाँ ब्लैक ही है। तो ब्लैक वायर जो है हमारी एस वायर यहाँ पर यूज़ होगी, ठीक है। ये है ब्लैक वायर। ब्लैक वायर को हम यहाँ पर एस यूज़ करेंगे कम्युनिकेशन, ठीक है। ये हमारी ब्लैक वायर जो है यहाँ पर यूज़ हो गई, ये कम्युनिकेशन भी होगी, न्यूट्रल, फेस और कम्युनिकेशन। अभी कनेक्टर पर कहाँ कहाँ है ये, वो भी मैं, मैं आपको दिखाऊंगा। Main line directly neutral phase हो गई और कम्युनिकेशन वहाँ पर चली गई, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हो गई। अभी आउटपुट हमने बाहर निकालनी है, ठीक है। लाइन आप देख रहे हैं कि ये हमारी मेन वायर है, लाइन डायरेक्टली यहाँ पर आ गई है, आउटपुट से कनेक्टर में जाएगी, ठीक है। और जो हमारी न्यूट्रल है, न्यूट्रल डायरेक्टली पहले कनेक्टर में गई, कनेक्टर से ऊपर भी चली जाएगी और यहाँ पर भी आ गई, मतलब पीसीबी को भी मिल गई, फेस पीसीबी को मिल गया और कंट्रोल से यानी कि आउटपुट से हमारे Outdoor Unit को जाएगा। और कम्युनिकेशन यहाँ पर लग गया, एस वाले पॉइंट पर और यहीं से ऊपर Outdoor यूनिट में जाएगा। बाकी हम PCB आउटडोर में भी जाकर देखेंगे कि यही जो तीन वायरें हैं मेन आउटडोर में कहाँ कहाँ लगी हुई हैं। बाकी तो जैक टू जैक ही हैं। अभी यहाँ पर मैं सारी wiring जो है जैक टू जैक कर लेता हूँ, मतलब कि ये जितने भी सेंसर का जैक, स्विंग मोटर का जैक। और ये मज़े की बात यह है कि ये जैक उल्टे लग ही नहीं सकते, ठीक है। इसकी लॉक इसी तरह का होता है, फिटिंग इस तरह की होती है। तो इसके मोटर का, स्विंग मोटर का सभी जैक जो है मैं कनेक्ट कर लेता हूँ। तो जी हाँ फ्रेंड, मैंने सभी जैक्स जो है कनेक्ट कर दिए हैं। अभी हमारे जैक वाली जो साइड है वो क्लियर हो चुकी है। एग्जैक्टली जो जिसका जो जैक था, मतलब जो पॉइंट था वहीं पर जाकर लगा, कलर कोडिंग भी मैच हो गई और फिटिंग भी, एक दूसरे के एक्सचेंज नहीं हो सकते। ये इसमें अच्छी बात है। तो आपने देखा कितने आसान कनेक्शन है। अभी हम आ जाएंगे यहाँ पर, यहाँ से आपको असल में इसके अभी कनेक्शन क्लियर होंगे, ठीक है। ये इसकी हमारी मेन वायर थी। आ, मैं आपको कोशिश करता हूँ सही से क्लियर हो, हाँ ठीक है। अभी ये इसकी मेन वायर थी, ठीक है, जिसमें मैंने आपको बताया कि रिले के ऊपर हमारा इन साइड पर डायरेक्टली ब्राउन वायर चलेगी, ठीक है। और यहाँ से जो है अभी आउटपुट हमने वापस लेनी है। ये जो है एक वायर हमारे पास फ्री बची हुई है, इसको हम आउटपुट के लिए यूज़ कर लेंगे, ठीक हो गया। ये यहाँ पर है, जी हाँ, इस ब्राउन वायर को हम आउटपुट पर कनेक्ट कर देंगे, जो कि हमारी ऊपर Outdoor यूनिट के लिए काम आएगी, मतलब Outdoor यूनिट को जाएगी ये, ठीक है। अब इसके आपको कनेक्शन सही से समझ आएंगे। Indoor यूनिट हमारी क्लियर होने लगी है। तो यहाँ पर आप देखें कि भाई सेंटर वाला अर्थिंग पॉइंट है वो आपने बॉडी के साथ अटैच करना होता है, बाकी एल, एन और एस। ये हमारी मेन वायर थी जिसमें न्यूट्रल जो है हमारी PCB को भी मिल गई थी, आपने देखा, ठीक है। और एन पर भी लगी हुई है, यहाँ से सीधी एन पर लगी हुई है और नीचे जाकर PCB को भी मिली हुई है। यहाँ पर इसलिए लगी हुई है, जॉइंट इसलिए किया हुआ है कि भाई PCB को भी मिल गई और यहाँ से अभी कनेक्ट करके आउटडोर को भी चली जाएगी, ठीक है। और यहाँ से एक लाइन भी आउटडोर को जाएगी, लाइन जाएगी, न्यूट्रल जाएगी और एस सिग्नल वायर जाएगी। इंडोर में सिग्नल वायर हमने एस पॉइंट पर लगाई है, यहाँ से सिग्नल वायर कनेक्ट करके कम्युनिकेशन आउटडोर में सिग्नल वायर पर लग जाएगी। न्यूट्रल जो है आउटडोर में जाएगी और न्यूट्रल पर लग जाएगी, लाइन आउटडोर में जाएगी, लाइन पर लग जाएगी। लेकिन यहाँ पर हमने लाइन जो है वो डायरेक्ट इंडोर को दी हुई है, आउटपुट निकलेगी वो वाली लाइन जो है हमारी यहाँ से आएगी। क्लियर हो गया। ये हमारे इंडोर के कनेक्शन कंप्लीट हो गए हैं। अभी मैं यहाँ पर कनेक्ट कर लेता हूँ अपनी वायर, तीन वायर, थ्री वायर वाली, थ्री कोर में वायर पकड़ लेता हूँ जिसमें लाइन, न्यूट्रल और एस वाली। अगर फोर कोर है तो हम अर्थिंग भी यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो लाइन, न्यूट्रल और एस वाली वायर हम कनेक्ट कर लेंगे जो कि आउटडोर की तरफ लेकर चलेंगे। और उसके हमने कलर कोडिंग याद रखनी है। ऐसा आपने कभी भी नहीं करना कि यहाँ पर आप जो लाइन पर लगा रहे हैं, लाइन और न्यूट्रल आपने यहाँ पर जो लगाई, Outdoor यूनिट में आप ऑपोजिट कर दें, मतलब उल्ट कर दें कनेक्शन, सिग्नल वायर लाइन या न्यूट्रल पर ले आएँ Outdoor यूनिट में। जैसे आप यहाँ पर लगाएंगे लाइन वाली आउटडोर में भी लाइन पर, न्यूट्रल वाली यहाँ पर से यहाँ से जाएगी आउटडोर में भी न्यूट्रल पर लगेगी, एस वाली आउटडोर में भी एस पर ही लगेगी। अगर आप चेंज कर देंगे तो कम्युनिकेशन एरर आ जाएगा। तो चलिए मैं कनेक्ट कर लेता हूँ। इसका आसान तरीका ये होता है कि आप नंबरिंग से जो है लगाएं और कलर कोडिंग याद रखें कि आपने लाइन पर ब्राउन लगाई, एन पर ब्लू लगाई, एस पर जो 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 कलर यानी कि आप लगा रहे हैं वही सेम आप आउटडोर में लगाएं। तो चलिए हम कनेक्ट कर लेते हैं। फ्रेंड मैंने यहाँ पर कनेक्ट कर ली है वायर, जो कि फर्स्ट पर मैंने लगाई ब्राउन और सेकंड पर ब्लू और थर्ड पर मेरे पास अर्थिंग की वायर थी, फ़िलहाल मैंने यही यूज़ कर ली जो कि मैं वहाँ पर एस पर ही लगाऊंगा क्योंकि मैंने एस पर यूज़ की है, ठीक है। टू कोर वायर थी, तीसरी जो है इसमें अर्थिंग की थी, मतलब थ्री कोर थी लेकिन एक अर्थिंग की थी। वैसे ब्लैक हो या वाइट हो तो आप वो कनेक्ट कर सकते हैं, ये अर्थिंग पर लगा दें वापस, लेकिन अभी आपको समझाने के लिए मैंने यहाँ पर जो है तीनों वायर कनेक्ट कर ली। अभी सेम टू सेम हम आउटडोर में कनेक्शन करेंगे, लेकिन पहले आउटडोर के पीसीबी के कनेक्शन हम समझ लेंगे। यहाँ पर मैंने आउटडोर की पीसीबी को मुकम्मल ओपन कर रखा है, जिसमें आपको कनेक्शन समझाने में आसानी हो, मतलब मुकम्मल जो है कनेक्शन अभी डिस्कनेक्ट है। तो पीसीबी को मैं बाहर निकालता हूँ और अंदर आपको दिखाता हूँ कि भाई एल वाली पीसीबी में अंदर कहाँ पर कनेक्ट है, एन वाली अंदर कहाँ पर कनेक्ट है और एस वाली अंदर कहाँ पर कनेक्ट है। और अगर ये एक्सचेंज हो जाए तो हमारा कम्युनिकेशन एरर आ जाएगा। तो चलिए इसको मैं ओपन करके आपके सामने रखता हूँ। इसकी पीसीबी जो है यहाँ से निकाल ली है, इस तरह से इसकी पीसीबी जो है इसमें कनेक्ट थी जो कि मैंने बाहर निकाली। और यहाँ पर इसके कनेक्टर में जो है एल, एन और एस वाली वायर जो है वो कैसे लगी हुई है वो मैं आपको दिखाऊंगा। ये थिम्बल जो है इसमें लगे हुए हैं ब्राउन, ब्लू और ब्लैक, एन, एल और एस पर, ठीक है। और यहाँ पर आकर कैसे कहाँ पर कनेक्ट है, यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको ईज़िली जो है यहाँ पर मिल जाएंगे। ये आप देखेंगे A C L, A C L पर जो है पॉइंट है, ए सी एल पर थिम्बल का पॉइंट है, वहाँ पर आपने ब्राउन कनेक्ट कर देनी है। और एक एस वाला पॉइंट यहाँ पर मौजूद है, वहाँ पर आपने ब्लैक कनेक्ट कर देनी है। और एक साइड पर आपने ए सी एन देखेंगे वो पॉइंट है, और वहाँ पर आपने जो आपके ब्लू वायर है वो कनेक्ट हो जाएगी ईजीली, ठीक है। और ये जो दो पॉइंट है ब्राउन वाले, ठीक है, ये आपके इंडक्टर में लगेंगे, वो मैं अभी आपके सामने Outdoor यूनिट में लगाऊंगा। ये जो जैक है, ये जैक है हमारे कंप्रेसर का, और यहाँ पर फ़ैन मोटर का जैक है और सेंसर्स का जैक है। अभी इसको मैं वापस यहाँ पर रख लेता हूँ और यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि भाई इसको वापस रखने के बाद ये चीज़ क्लियर करूँगा कि ये देखें, ये इसके जो हैं, ठीक है, ये एल वायर जो है ये हम फर्स्ट लगाएंगे और एन जो है सेकंड, क्योंकि हमारे इंडोर यूनिट में भी सेम ऐसे है तो यहाँ पर भी सेम ऐसे ही हम लगाएंगे। अगर हम यहाँ से एक पॉइंट भी चेंज कर देते हैं तो कम्युनिकेशन का एरर यहाँ पर शो होगा। ठीक है, ये ठीक हो गया। अभी जो इंडोर में हमने तीन वायर लगाई, फर्स्ट वायर हमने लगाई थी ब्राउन, सेकंड हमने लगाई थी brown blue, and third wire जो एस वाली है वो ब्लैक। ब्लैक हमने यहाँ पर आउटडोर में भी एस पर लगा दी है पीसीबी में। अब हम इसको पीसीबी में रखकर इसके कनेक्शन कर लेते हैं, वही तीनों वायर सेम टू सेम यहाँ पर लगा देते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड हम इसके बाकी जैक कनेक्ट कर लेंगे, जिसमें कंप्रेसर का जैक है यू वी डब्ल्यू वाला, और यू वी डब्ल्यू वाले जैक को भी हम सेम कनेक्ट कर लेंगे। ये ऑपोजिट मतलब उल्टा कनेक्ट नहीं हो सकता, इसको इजीली आप सीधा ही कनेक्ट कर पाएंगे। तो ये देखें यू वी डब्ल्यू का जैक जो है आसानी के साथ सही से कनेक्ट हो गया है, लूज़ ना रहे, ये सही से कनेक्ट हो चुका है। अभी ये जो दो ब्राउन वायर्स हैं, ये ये इंडक्टर है, इंडक्टर कॉइल के साथ हम कनेक्ट कर लेंगे। कोई भी वायर आप किसी भी पिन के साथ लगा सकते हैं, दोनों पॉइंट के ऊपर आपने ये दोनों ये वाली ब्राउन वायर्स जो है कनेक्ट कर देनी है। ये आपके कंडक्टर के कनेक्शन भी हो गए, आपका कंप्रेसर का भी, और इसके जो सेंसर्स हैं, ठीक है, उसका जैक जो है आप यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पर नीचे ही आपको मिल जाता है इसका कनेक्टर। यहाँ पर आप फ़ैन का जैक भी कनेक्ट करेंगे। फ़ैन का जैक जो है कहाँ पर है वो देख लेते हैं। फ़ैन का जैक हमें ये मिल जाएगा, ये रहा फ़ैन का जैक, ठीक है। फ़ैन का जैक जो है आप यहाँ पर लगाएंगे, ठीक है, तो फ़ैन भी आसानी के साथ यहाँ से चलेगा। मतलब बाकी कनेक्शन जैक टू जैक है तो उसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये देखें, ये फ़ैन वाला जैक ये कनेक्ट हो गया, फ़ैन वाला जैक, और एक जैक बचा जो कि हमारा है सेंसर का, तो सेंसर वाला जैक जो है वो हम यहाँ पर लगा देंगे, ये भी कनेक्ट हो गया, बाकी और जैक नहीं है। कंप्रेसर फ़ैन दोनों क्लियर हो गए और इंडक्टर भी क्लियर हो गया और इसके दूसरे हमारे कनेक्शन भी क्लियर हो गए। ये रही हमारी पीसीबी बोर्ड, इसका कवर वगैरह लगाकर हम यहाँ पर वाइंड अप कर सकते हैं। ये क्लियर हो चुका है और इस तरफ से जो है हमने इसके दूसरे कनेक्शन भी कर दिया है जो कि indoor to outdoor communication connection है, वो भी हमने कर दिए हैं। आप यहाँ पर देखेंगे फर्स्ट है लाइन, लाइन हमने यहाँ पर देखे जी ब्राउन लगाई है और दूसरी जो है हमने यहाँ पर ब्लू लगाई है, ठीक है। ये ब्लू वायर है सेकंड पर जो कि न्यूट्रल है और एस वाली वायर पर जो कि अर्थिंग थी तो एस पर हमने अर्थिंग यूज़ कर दी है। तो जैसे इंडोर से हमने लेकर आए थे कनेक्शन वैसे ही आउटडोर में लगा दिया है। इस तरह हमारा जो है कम्युनिकेशन एरर नहीं आएगा। तो आपने देखा कि बहुत ही इजी है। अब यहाँ पर आपको ये चीज़ क्लियर कर दूँ कि इंडोर की पीसीबी का डिज़ाइन चेंज हो सकता है, आउटडोर की पीसीबी का डिज़ाइन चेंज हो सकता है, लेकिन कनेक्शन आप ऐसे ही फाइंड कर सकते हैं। इसमें एल कहाँ पर है, एन कहाँ पर है और इन आपने कहाँ पर देनी है, आउट कैसे आपने लेनी है, indoor in to out, indoor to outdoor आपने कैसे कनेक्शन करने हैं, इंडोर की पीसीबी के, आउटडोर की पीसीबी के। मेरे ख्याल में आपको अभी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, चाहे कोई और भी मॉडल हो तो आप आसानी के साथ उसका जो है भाई ट्रेस आपको करना आना चाहिए कि कनेक्शन जो है आप आसानी के साथ कैसे ट्रेस कर पाएंगे।